हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ shipyard के ऊपर। shipyard को कैसे इस्तेमाल करना होता है और उसके क्या बेनिफिट्स हैं, इन दो टॉपिक के ऊपर हम बात करेंगे। और सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ कि shipyard क्लैन के अंदर आता है इसका ऑप्शन। तो जैसे मैं क्लैन के अंदर क्लैन को प्रेस करूँगा तो चाहे वो क्लैन का मेंबर है चाहे वो क्लैन का लीडर है, तो सेम दिखेगा, सेम उसकी वर्किंग रहेगी। बस फ़र्क इतना सा रहता है कि जब तक क्लैन लीडर shipyard को एक्टिवेट नहीं कर देता तब तक वो आपको ओपन नहीं दिखाएगा, तब तब तक क्लैन मेंबर उसको यूज़ नहीं कर सकता। तो अगर आपका shipyard ओपन नहीं दिखा रहा, क्लैन के अंदर ऑप्शन आ रहा है लेकिन ओपन नहीं है, that means कि अभी तक क्लैन लीडर ने इसको एक्टिवेट नहीं किया। एक्टिवेट करने के लिए समथिंग इलेवन थाउजेंड थोरियम लगता है, ठीक है। क्लैन लीडर को ये एक्टिवेट करना पड़ता है पहले। तो मैंने ये एक्टिवेट कर रखा है अपने क्लैन मेंबर्स के लिए। अब मैं आपको बता देता हूँ इसके बेनिफिट्स क्या है और इसको कैसे यूज़ करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे देखिए ऑप्शन नज़र आ रहा है shipyard का, यहाँ पर मुझे क्लिक करना है, ठीक है। तो ये मैं shipyard पे आ गया। अब shipyard का बेनिफिट्स क्या है वो मैं बताता हूँ। अभी आप ये जो इंटरफेस देख रहे हैं सेम ऐसा इंटरफेस आपके सामने भी दिखेगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि लेफ्ट साइड में ऊपर देखिए टाइम नज़र आ रहा है twenty one days and twenty hours, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि इस shipyard में जो आपको बेनिफिट्स मिल रहे हैं उसको तुम्हें यूज़ करने के लिए उन्होंने twenty one days and twenty hours अभी पड़े हैं मेरे पास, ठीक है। ये I think twenty four days मिलते हैं टोटल। जब ये फर्स्ट टाइम एक्टिवेट कर, जब ये फर्स्ट टाइम shipyard आई थी ना, गेम के अंदर इसका फीचर आया था फर्स्ट टाइम, तब मेरे हिसाब से इसको twenty five twenty four days थे उस, उस टाइम। तो आज मैं दो या तीन दिन बाद वीडियो बना रहा हूँ। थोड़ा सा मैंने इसमें हमें ना थ्योरियम चाहिए होता है, तो थ्योरियम मैं कलेक्ट कर रहा था। तो थ्योरियम मेरे पास अभी पंद्रह सौ हो चुके हैं और मैंने एक बॉक्स ऊपर आप देख रहे हो टू फिफ्टी का कंपोनेंट मुझे मिला है रोलेट का, वो एक बॉक्स मैं ओपन कर चुका हूँ, ठीक है। अब मैं बता देता हूँ थोड़ा सा कि shipyard का बेनिफिट ये होता है कि आप अपनी मदरशिप बना सकते हो। अभी फिलहाल इसमें तीन मदरशिप का ऑप्शन आ रहा है। कैसे मुझे पता चलेगा कौन कौन सी मदरशिप मैं बना सकता हूँ, ठीक है। तो जितने भी ये देखो आपके सामने ना ये आई का ऑप्शन आ रहा है ना, एक ये रहा ऊपर आई का ऑप्शन, एक राइट साइड में आई का ऑप्शन आ रहा है, एक इसके नीचे आई का ऑप्शन आ रहा है। That means कि ये तीन मदरशिप यहाँ से हम बना सकते हैं। पहले वाले आई पे हम क्लिक करते हैं, यहाँ पर देखिए क्या दिखा रहा है कि सेल रिवॉर्ड्स। तो ये मेरे पास रोलेट के कंपोनेंट्स यहाँ पर निकल सकते हैं। इसका मतलब ये बता रहा है कि इसके अंदर ये रिवॉर्ड्स पड़े हैं।
300 components, 250 components, 150 components, 100 components of roulette mothership. तो कहने का मतलब ये है कि पहले वाले ऑप्शन में ये बड़ा वाला जो बॉक्स नजर आ रहा है मुझे, इस वाले में रोलेट के कंपोनेंट्स पड़े हैं, ठीक है। अब सेकंड वाले बॉक्स में क्या पड़ा है देख लेते हैं। इसमें पड़े हैं पैलेडिन के कंपोनेंट्स 750, 500, 250, ठीक है। अब लास्ट वाले में क्या दिखा रहा है, लास्ट वाले में दिखा रहा है एवलोन के कंपोनेंट्स 2500, ठीक है। अब बात करते हैं कि मुझे अगर सपोज एवलोन मदरशिप बनानी है, क्योंकि सबको पता है कि एवलोन मदरशिप अभी लेटेस्ट है और बहुत पावरफुल मदरशिप है। अब मैं अगर एवलोन मदरशिप बनाना चाहता हूँ तो ऐसे नहीं मैं बना सकता, इसका एक स्टेप्स है। क्या स्टेप है मैं बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको एवलोन मदरशिप को ओपन, ये इस वाले बॉक्स को ओपन करने के लिए ना आपको ये सारे बॉक्सेस ओपन करने पड़ेंगे। हाँ जी, ये सारे बॉक्सेस आपको ओपन करने पड़ेंगे। टोटल 25 बॉक्सेस है अगर आप काउंट करेंगे तो, करोगे तो, ठीक है। 25 बॉक्स ओपन करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा, ये वाला गोल्ड, जिसे हम कहते हैं लेजेंडरी चेस्ट। ऊपर देख रहे हैं लिखा हुआ लेजेंडरी चेस्ट। एक लेजेंडरी चेस्ट ओपन करने का आपको मौका मिलेगा। 25 बॉक्सेस ओपन करने के बाद एक लेजेंडरी बॉक्स ओपन करने का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो कितना हार्ड है, कितना डिफिकल्ट है, क्योंकि पहले आपको ये सारे बॉक्सेस ओपन करने पड़ेंगे, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं कि अगर ये तो हो गया एवलोन मदरशिप का कैसे वर्क करेगा, कैसे मिल बॉक्स ओपन कर सकते हैं हम, ठीक है, और कैसे एवलोन मदरशिप के कंपोनेंट्स मिल सकते हैं। अगर मुझे चाहिए पैलेडिन के कंपोनेंट्स, तो पैलेडिन के कंपोनेंट्स किस में पड़े हैं, इस वाले में पड़े हैं, रेयर चेस्ट में। अब रेयर चेस्ट का, रेयर चेस्ट कैसे ओपन होगा, जब ये मेरा एक कंप्लीट रो मैं ओपन कर लूंगा, एक रो में 5 बॉक्सेस है तो कोई भी एक रो मैं पिक कर लूंगा, पांचों रो में से कोई भी एक रो पिक कर लूंगा, ठीक है। चाहे रो को कंप्लीट कर लो चाहे कॉलम को कंप्लीट कर लो। I think मेरे हिसाब से रो होगा, मैं कॉलम का नहीं गेस कर सकता, ठीक है। कॉलम छोड़ दो अभी फिलहाल, मेरे इतना मैं श्योर हूँ कि रो के हिसाब से चलता है, फिर भी अभी मैं आपके सामने लाइव करके दिखाऊंगा, ठीक है, कि रो के हिसाब से चलता है कि कॉलम के हिसाब से चलता है, दोनों देख लेंगे हम करके, ठीक है। अब बात करते हैं कि एक रो मेरा पूरा बॉक्स कंप्लीट, मैं 5 बॉक्सेस ओपन करूंगा, that means एक रो मेरा पूरा कंप्लीट ओपन हो गया। तो एक रो ओपन करने के बाद मैं एक रेयर चेस्ट ओपन कर सकता हूं, तो ऐसे में पैलेडिन कंपोनेंट निकलेगा, ठीक है। अगर मैं कहता हूं कि मुझे सिर्फ रोलेट कंपोनेंट चाहिए, क्योंकि मेरे पास अगर रोलेट मदरशिप बना रहा हूं तो मुझे रोलेट चाहिए, तो मुझे पैलेडिन ओपन नहीं करने की जरूरत, मुझे कोई एवलोन मदरशिप ओपन करने की जरूरत नहीं है, तो सीधा मैं बस रोलेट पे क्लिक करता चलाऊंगा। ये सारे जो सामने देख रहे हो इसमें रोलेट के कंपोनेंट पड़े हैं मदरशिप के, ठीक है। तो अभी मैंने एक बॉक्स पहले वाला ओपन कर चुका हूँ, ठीक है, जिसमें मुझे 250, ये आपको मैं दिखा देता हूँ रिवॉर्ड्स में जाकर 250 कंपोनेंट्स मुझे मिल चुके हैं, जो कि यहाँ पर भी दिखा रहा है, ठीक है। और अब मैं बात करता हूँ कि अगला बॉक्स ओपन करते हैं, ठीक है। उसके लिए तो पहले सबसे पहले आपको थ्योरियम चाहिए होगा। ये थ्योरियम मांग रहा है, हर बॉक्स को ओपन करने के लिए हंड्रेड थ्योरियम चाहिए, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, हंड्रेड कंपोनेंट मिल गए। दोबारा मैंने यहाँ पर हंड्रेड मिल गए, फोर्थ पे किया हंड्रेड मिल गए, फिफ्थ पे किया टू फिफ्टी मिल गए, ठीक है। अब मैंने पांच ओपन कर लिए, बट मेरा कोई भी अभी रेयर चेस्ट का नहीं आया ऑप्शन। That means कि रेयर चेस्ट का रो से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि ऐसा होता है, ठीक है। चलो इसको छोड़ देते हैं अभी। अब इसका मतलब कि रेयर चेस्ट का जो मुझे ओपन करने का की इसी इसी 25 बॉक्सेस में से किसी एक में पड़ा होगा। एक नहीं होंगे मेरे पास, मेरे हिसाब से चार पांच होंगे। 25 बॉक्सेस में चार पांच छुपे होंगे कहीं ना कहीं। तो वो हमें एक तरह से लकली जो पहले निकल गया बाद में निकल गया, ये लक के ऊपर है। अभी तक मैंने पांच ओपन कर लिए तो अभी तक एक भी रेयर चेस्ट का नहीं निकला। That means कोई बात नहीं, ट्राई करते हैं आगे, ठीक है। अभी मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, कुछ नहीं निकला। यहाँ पर क्लिक करता हूँ, कुछ नहीं निकला अभी तक रेयर का। यहाँ पर क्लिक करता हूँ, हाँ देखा निकल गया एक। अब जाकर मेरा रेयर चेस्ट का ऑप्शन आया, क्योंकि एक मेरा वहां पर चले गया अभी जैसे ही आपने देखा, ठीक है। That means कि कहीं भी वो हाइड हो रखा है। अब ये गेस करने के आपका लक है, गेस है, जो भी है आइडिया, जो भी आप कहीं भी क्लिक करोगे कहीं भी वो छुपा हुआ है। I think ये टोटल फाइव होने चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। अगर ट्वेंटी फाइव बॉक्सेस है तो मेरे अकॉर्डिंग फाइव फाइव रेयर चेस्ट इसके अंदर छुपे हुए हैं। अभी तक सिर्फ एक निकला है, जबकि मैं नो ओपन कर चुका हूँ। चलो कोई बात नहीं, अभी एक और ओपन कर लिया, नहीं निकला, ठीक है। अब मैं बीच में से करता हूँ ओपन, कुछ नहीं निकला रेयर का। यहाँ से भी रेयर नहीं मिला, यहाँ से भी रेयर नहीं मिला, यहाँ से भी रेयर नहीं मिला। तो मेरे हिसाब से तो ये एक बॉक्स निकला अभी तक। तो अभी ऐसा तो नहीं लग रहा कि मुझे बाकी इन इनमें से चार निकलेंगे, मुझे लग रहा है कि इन्होंने कम दिए हैं, तो ये तो गलत है थोड़ा सा। कोई बात नहीं, अब है सो है, क्या कर सकते। पिक्सोनिक जिंदाबाद, सारे कमेंट्स में लिखो पिक्सोनिक जिंदाबाद। <laughs> हाँ एक और निकल गया, चलो ठीक है, दो हो गए। लेकिन कितने सारे बॉक्सेस ओपन करने के बाद जाकर दो रेयर का ऑप्शन मिला है मुझे। तो थोड़ा सा तो ये मैं गलत बोलूँगा यहाँ पर। एनीवे क्या कर सकते हैं, पिक्सोनिक जिंदाबाद, ठीक है। एक और ओपन कर लिया, ये मेरे पास अभी हंड्रेड बचे हैं, यहाँ पर क्लिक मार देते हैं। तो फिलहाल मैंने टोटल कितने ओपन कर लिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सिक्सटीन बॉक्सेस ओपन कर लिए अब तक मैंने, और सिर्फ दो रेयर चेस्ट ओपन करने का मुझे मिला ऑप्शन। चलो कोई बात नहीं, ठीक है, अब इसको भी ओपन कर लेते हैं। ठीक है, दो मैं ओपन कर सकता हूँ बॉक्सेस को। चलो पैलेडिन ओपन करते हैं। पहले में 500 निकला, दूसरे में 250 निकला, कोई बात नहीं। ठीक है, और ये सारे कंप्लीट बॉक्सेस ओपन करने के बाद एक लेजेंडरी चेस्ट का ऑप्शन आता है, ऐसा मुझे पता है। अब ये भी इसमें कुछ गलत कुछ लोचा करके बैठे हो तो भाई कुछ नहीं मैं कह सकता। तो जैसे कि रेयर चेस्ट के साथ थोड़ा सा स्कैम हो गया मेरे साथ, तो लेजेंडरी चेस्ट के साथ भी कुछ स्कैम हो सकता है नहीं हो सकता मुझे नहीं पता। अभी मुझे लगता है कि इस वीडियो को ना मैं सेकंड पार्ट बनाऊंगा। मुझे लग रहा है कि अभी जैसा मैं एज्यूम करके चल रहा था कि एक रो कंप्लीट करने पर एक रेयर चेस्ट का ऑप्शन निकलेगा, बट ऐसा नहीं हुआ इसका मतलब। ठीक है, अब मुझे क्या लग रहा है कि मुझे सेकंड वीडियो भी बनाना पड़ेगा, इसके ऊपर सेकंड पार्ट भी बनाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि सारे बॉक्सेस ओपन करने पर क्या होता है अब ये जानने के लिए। ठीक है, तो फिलहाल अभी इसको मैं एज ए पार्ट वन समझ लो आप सब, पार्ट टू बड़ी जल्दी मैं निकालूंगा इसके ऊपर। ठीक है, तो देखेंगे पार्ट टू में क्या होता है। फिलहाल अभी जो मेरे पास रिवॉर्ड्स आए हैं अब उसको देख लेते हैं। दो कंपोनेंट निकले मेरे पैलेडिन के 500 और 250, 500, 250, बाकी मिले रोलेट के। ठीक है, तो I think roulette बड़ी जल्दी मदरशिप बन सकती है अगर कोई बनाना चाहे तो। ठीक है, अब वापस मैं आ जाता हूँ अपनी मदरशिप वाले ऑप्शन पे, हैंगर पे। ठीक है, मेरे पास ऑलरेडी एवलोन मैक्स लेवल की पड़ी है, सबको पता ही है कि मेरे पास ऑलरेडी पड़ी थी, फिर भी ये वीडियो मैं सिर्फ तुम सबके लिए बना रहा था। ठीक है, अब मैं इसको चेंज कर देता हूँ। पैलाडिन भी मेरे पास मैक्स लेवल की पड़ी है, मैं आपको दिखा देता हूँ पैलाडिन, ये देखिए 60 लेवल पैलाडिन मेरे पास मैक्स लेवल की पड़ी है। अब मैं इसमें मैक्सिमम पे क्लिक करूंगा, देखिए यहाँ पर मुझे यहाँ पर कुछ भी नहीं दिखाएगा क्योंकि वो मैक्स लेवल की है, छोड़ो इनको। अब मेरे पास रोलेट एक तरह से देखा जाए तो 59 लेवल की पड़ी है, तो इसको कंप्लीट कर लेते हैं। चलो अपग्रेड पे क्लिक करता हूँ मैं, यहाँ पर देख रहे हो आप ऊपर 3825 मेरे पास कंपोनेंट्स आ गए हैं जो अभी आपके सामने मैंने ओपन करे, तो इसको मैं यहाँ पर मैक्स कर देता हूँ। चलो ये मेरा लेवल 60 हो गया। तो ठीक है, रोलेट बनाना इजी है क्योंकि जैसा उन्होंने अभी दे रखा है shipyard में, रोलेट बॉक्सेस ओपन करने ज़्यादा इजी है as compare to rare chest and legendary chest का तो भाई अभी पूछो ही मत, अभी तक तो मेरा रेयर चेस्ट सिर्फ दो निकल पाया तो लेजेंडरी चेस्ट का तो क्या बोले हम। एनीवे, तो ये था मेरा shipyard का आपको वीडियो बताने का, समझाने का तरीका। ठीक है, अभी इसका सेकंड पार्ट लेकर आता हूँ फिर मैं, तभी पता चल पाएगा कि आगे क्या चल रहा है। तो ऐसे तो तभी पता चल पाएगा जब ये सेकंड पार्ट में वीडियो डालूंगा, क्योंकि इसमें बाकियों में कितने रेयर चेस्ट निकल सकते हैं मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ। टोटल फाइव होने चाहिए, सारे बॉक्सेस में से फाइव निकलने चाहिए। अभी तक दो निकले हैं, तो बाकी इनमें से तीन निकलेंगे ये तो मुझे नहीं पता लग, मुझे तो लग रहा है कि तीन नहीं निकलेंगे।
बाकियों में से। तो देखते हैं सेकंड पार्ट में क्या होता है। और रे ये लेजेंडरी चेस्ट का ऑप्शन कैसे आएगा ये भी देख लेंगे, क्योंकि मुझे पता है कि 25 बॉक्सेस ओपन करने के बाद एक लेजेंडरी चेस्ट ओपन करने का ऑप्शन आता है। कोई बात नहीं, वो भी देख लेंगे। तो फिलहाल अभी के लिए इतना सही, ठीक है। काफ़ी हद तक तुम्हें पता चल गया होगा shipyard का क्या पर्पस है, कैसे इसको ओपन करना होता है। आपका क्लैन लीडर इसको ओपन करके देगा। अप्रोक्स 11,000 थ्योरियम लगता है ओपन एक्टिवेट करने के लिए, ठीक है। मैं आपको मैनेजमेंट में दिखा देता हूँ, ठीक है। ये इसको वन टाइम shipyard ना वन टाइम रखता है, वन टाइम इन्वेस्टमेंट लगता है थ्योरियम का। उसको बोलो अपने क्लैन लीडर को कि भाई shipyard को ओपन कर दो, वन टाइम इन्वेस्टमेंट है थ्योरियम का, ठीक है। वो मैं ऑलरेडी एक्टिवेट कर चुका हूँ, ठीक है, जो कि लेफ्ट साइड में आपको मैं दिखा रहा था। इस सेक्शन में देखो यहाँ पर दिखा रहा है shipyard allows ship fragments to be acquired to acquired for thorium, ठीक है, ऑलवेज एक्टिव। तो ये अब एक्टिव रहेगा हमेशा के लिए। तो उसको बोलो अपने क्लैन लीडर को भाई आ, हमें मदरशिप बनानी है, तो 11,000 जो भी इसमें थ्योरियम लगता है एक्टिवेट करने के लिए वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, कर दो, ठीक है। तो वो कर देगा, उसको बताना पड़ेगा अगर क्लाइंट लीडर को नहीं पता तो। तो उसको बताओ कि मेरी वीडियो देख ले अगर नहीं समझ में आता तो, ठीक है, जो भी है। फिलहाल इतना इस shipyard के ऊपर इतना काफ़ी है, मेरे सबसे समझ में आ गया होगा कि कैसे हम मदरशिप बना सकते हैं, ठीक है। इंतजार करना सेकंड वीडियो के लिए, सेकंड पार्ट के लिए। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day, bye bye, take care and like करना मत भूलना, ठीक है, बाय बाय, टेक केयर।